National Institute of Animal Biotechnology NIAB Hyderabad के वैज्ञानिकों ने एक Biosensor विकसित किया है। इस Biosensor का नाम eCovSens है। इस सेंसर का उपयोग saliva सैंपल यानी कि लार के नमूने में स्थित COVID-19 वायरस का पता लगाने के लिए किया जा सकता है और ये कोरोना वायरस के टेस्टिंग में मददगार साबित हो सकता है। तो आइए जानते हैं eCovSens कैसे कोरोना वायरस को सेंस करके पता लगाता है और इसके कार्य करने की पद्धति क्या है। नमस्कार दोस्तों, eKnowledge Time यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। एनआईएबी के शोधकर्ताओं ने COVID-19 के वायरस का पता लगाने के लिए eCovSens नामक एक non invasive biosensor testing device विकसित किया है। National Institute of Animal Biotechnology की स्थापना 2010 में हुई। इसकी स्थापना Ministry of Science and Technology के डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी द्वारा की गई। एनआईएबी द्वारा विकसित यह पोर्टेबल सेंसर ह्यूमन saliva का परीक्षण कर मात्र 10 से 30 सेकेंड के भीतर COVID-19 वायरस का पता लगाने में सक्षम है। यह मात्र 20 माइक्रोलीटर ह्यूमन saliva में परीक्षण कर सकता है। तो आइए जानते हैं कि यह Biosensor कैसे कार्य करता है। eCovSens device एक Biosensor है। इस Biosensor में एक Corban electrode और कोरोना वायरस antibody का इस्तेमाल होता है। Biosensor के इलेक्ट्रोड पर COVID-19 वायरस के एंटीबॉडी का लेप लगाया जाता है। जब किसी संक्रमित व्यक्ति के saliva को इस डिवाइस में डाला जाता है तो यह इलेक्ट्रोड पर लगे एंटीबॉडी के संपर्क में आता है। तब इलेक्ट्रोड पर एंटीबॉडी के लेप और saliva में स्थित antigen के बीच एक reaction मतलब प्रतिक्रिया होता है, क्योंकि एंटीबॉडी वायरस की बाहरी परत पर पाए जाने वाले स्पाइक प्रोटीन के साथ बाइंडिंग करने में सक्षम होते हैं, जिसकी वजह से reaction होता है। यह प्रतिक्रिया एक विद्युत प्रवाह बनाती है, मतलब एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करती है जो वायरस की उपस्थिति की पुष्टि करती है। डिवाइस में लगे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स इलेक्ट्रिकल सिग्नल को प्रोसेस करके इसे डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। इसके डिजिटल रीडिंग को एलसीडी डिस्प्ले पर देखा जा सकता है। इसे कंप्यूटर और सेलफोन से भी कनेक्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों, वर्तमान में दुनिया भर में Biosensor का उपयोग बहुत सारे कामों के लिए किया जा रहा है और एक काफी विश्वसनीय उपकरण भी होता है। मुख्यतः इसका उपयोग टॉक्सिन, नारकोटिक्स ड्रग्स और इन्फेक्शियस डिसीज का पता लगाने में किया जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आगे और भी ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लें। वीडियो जानकारीपूर्ण और ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक करें, अपने जानने वालों के साथ शेयर करें और इसी तरह अपने ज्ञान को बढ़ाते रहें। फिर मिलेंगे एक नए ज्ञानवर्धक व जानकारीपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।